Hey guys welcome back to my channel Riddhi vlogs R. और आज मैं आपने मतलब गांव आ रखी हूँ शिवरात्रि पर जल चढ़ाने के लिए। तो हम लोग आए थे अपनी दादी के यहाँ पे और देखिए हम लोग वहाँ मतलब पहुँच गए थे। तो हम लोग ने चाय नाश्ता किया था पहले और फिर रिद्धि जो थी अपनी मतलब मेरी दादी के पास यानी कि अपनी नानी के पास खेल रही थी, यानी बड़ी नानी के पास खेल रही थी अपनी। और ये देखिए हमारे मतलब जो मेरे चाचा हैं वो भी आ गए हैं। और ये जो बैठे हुए हैं चाचा का मतलब हमारे चाचा का बेटा है ये निशांत। और हम लोगों ने फिर पहले चाय नाश्ता किया था एंड then उसके बाद हम लोगों ने फिर खाना वगैरह खाया था। फिर खाना खाने के बाद अगले दिन हम लोग सुबह उठ के नहा धो के सब तैयार हो गए। ये मेरी मम्मी है और ये मेरी कज़न सिस्टर है और बाकी सब लोग फैमिली के सब लोग तैयार हो गए थे अच्छे से मतलब। और सुबह मंदिर जाने के लिए तो हम लोग सुबह चार बजे उठ गए थे। और देखिए कितना अंधेरा है सुबह चार बजे रोड पे। और बट जो बाहर रोड पे था काफ़ी मतलब अच्छा व्यू था और मेले की वजह से थोड़ा भीड़ भाड़ भी थी वहाँ पे। और फिर हम देखिए मतलब तो काफ़ी चहल पहल है रोड पे, चार बजे लग नहीं रहा कि मतलब रात हो रही है, अंधेरा है। बहुत लोग आए थे जल चढ़ाने के लिए दूर दूर से। हमारे जो गांव का मंदिर है वहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग आते हैं क्योंकि थोड़ा प्राचीन मंदिर है ये। और फिर देखिए काफ़ी लंबी लाइन थी, हम मतलब लेडीज़ की लाइन कम थी और जेंट्स की लाइन ज़्यादा थी, तो हम लोगों का जो नंबर था जल्दी आ गया था। बट जो भोले बाबा पर जल चढ़ रहा था वो तो बिल्कुल ऐसे चढ़ा रहे थे एक के ऊपर एक डाल के, क्योंकि बहुत भीड़ थी, इतना समय नहीं था कि ज़्यादा वीडियो शूट कर पाती मैं। फिर मतलब हमने वीडियो शूट करने के बाद फिर हम नेक्स्ट वाले मंदिर में गए। ये मंदिर भी उसी मंदिर में बना हुआ है। और उसके बाद हमने घर आके फिर चाय नाश्ता किया। हमारे यहाँ पकौड़ी काफ़ी अच्छी मिलती है तो सबने चाय पकौड़ी खाई थी सुबह सुबह पाँच बजे। हम लोग जल चढ़ा के आए थे, उसके बाद हम लोगों ने चाय नाश्ता किया था घर पे। सब लोग बैठे हुए हैं, चाची बैठी हुई हैं, मम्मी है और हमारे पड़ोस की जो आंटी थी वो भी मम्मी के साथ आई थी। फिर सुबह जब दिन निकल आया तो उसके बाद हम लोग सब मेले में चले गए थे। और फिर मेले में मतलब हमने काफ़ी सारी चीज़ खरीदी, रिद्धि के लिए काफ़ी सारे टॉयज़ लिए, रिद्धि को सबने काफ़ी सारे टॉयज़ दिलवाए भी थे। और हम सब लोग आए थे मेले में। ये मेरी दादी हैं, चाची खड़ी हैं, मम्मी भी हैं साथ में। फिर उसके बाद हम लोग जब घर पे आ गए तो हमारी जो बुआ है वो भी आ गई थी घर पे। तो ये मेरी छोटी बुआ है और सब मतलब जब ये आई थी तो उसके बाद ये नाश्ता वगैरह कर रही थी। और ये मेरे चाचा हैं जो हेलो बोल रहे हैं सबको। सो उसके बाद सब लोग अपना चाय नाश्ता कर रहे थे और सब अपना बैठ के बातें कर रहे थे। रिद्धि भी साथ में बैठी हुई हैं, पकौड़ी खा रही हैं अपने आराम से। और बाकी सब बच्चे हैं घर पे और सब लोग अपना मतलब बात वगैरह कर रहे थे। उसके बाद हमारी बुआ से मतलब काफ़ी देर हमारी बात हुई। फिर बुआ भी मतलब शाम को गई थी मेला देखने के लिए, क्योंकि वो थोड़ा लेट आई थी तो इसलिए वो शाम को गई थी मेला देखने। हम लोग तो दिन में देख आए थे। और ये बुआ के बच्चे हैं ये।
और उधर हम मम्मी बैठ के सब्ज़ी वगैरह कटवा रही थी, मम्मी और आंटी। फिर हम लोग नेक्स्ट डे सुबह जब मंदिर में गए थे जल चढ़ाने के लिए तो इतनी भीड़ नहीं थी। तो ये देख सकते हैं आप, भोले बाबा की शिवलिंग है ये, काफ़ी प्राचीन मंदिर है ये और बहुत ही मान्यता है इस मंदिर की। तो यहाँ पे लोग बहुत दूर दूर से जल चढ़ाने आते हैं। तो हम दोनों ने पहले जल चढ़ाया यहाँ पे और रिद्धि से भी मतलब जल चढ़वाया, पूजा करवाई। उसके बाद हमने प्रसाद चढ़ाया और अपना मतलब उसके बाद थोड़ी बहुत हमने फ़ोटो वगैरह खिंचाई थी बाहर जाके, थोड़ी बहुत वीडियोस बनाई थी। और सुबह सुबह हमारे साथ मंदिर में बुआ भी आई थी नेक्स्ट डे और फूफा जी भी आए थे हमारे और उनके बच्चे भी थे साथ में। और मंदिर में तभी भीड़ थी बट इतनी नहीं थी, एक जिस दिन शिवरात्रि वाले दिन थी। और देखिए काफ़ी अच्छे से मतलब हमारे दर्शन हो गए, हमने जल भी चढ़ा दिया और बाकी हमारा सब काम हो गया था। और ये हमारे जो गांव के जो मतलब मंदिर के जो प्रसिद्ध भोले बाबा हैं, ये उनकी शिवलिंग है। सो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।